यह बोल्ट का Bluetooth earphone और आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि यह earphone flipcard.com से लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए तो चलिए देख लेते हैं पूरा वीडियो और जान लेते हैं कि इसे आप खरीदें या नहीं तो चलिए कर लेते हैं इसको on box और देखते हैं content में क्या-क्या मिल जाता है तो यह flipcard का box इसको on cut करते हैं और मिलता है हमें earphone का box यह देखिए packet काफी अच्छी है packaging भी काफी अच्छी दी है seller ने इसको भी कर लेते हैं cut और देखते हैं box के अंदर से content क्या-क्या मिल जाता है यह कुछ details दी हुई है pricing और जो भी है इसके specifications दी हुई है pricing 3499 लिखा हुआ है बट आपको यह 1499 में मिल जाएगा वन-ear की replacement warranty है Bluetooth 4.2 वर्जिन पर चलता है premium neckband है build-in mic है long battery life है और deep bass लिखा हुआ है इसमें और magnetic earphones है यह है box इसको open करते हैं तो इसमें से एक मिल जाता है हमें यह poster इसमें कुछ message लिखा हुआ है you are what you listen to यह poster और यह मिल जाता user manual आप जब भी लें आराम से इसको पढ़ सकते हैं यह देखिए शारी details दी गई है तो आप पढ़ सकते हैं यह से और यह है warranty card जो कि one year replacement warranty यह company दे रहे हैं आपको और यह पीछे कुछ दिया हुआ है कि आप review करेंगे तो one movie ticket मिलेगी आपको अब देख लेते हैं main unit मतलब की earphone की तरफ तो इसमें से एक छोटा सा box मिलता है जो कि हम देखते हैं इसमें क्या क्या मिल जाएगा आपको मिल जाते हैं इसमें आपके earbud जो की two pairs है और one pair लगा हुआ है पहले से earphone में और यह USB cable normal charging के लिए यह है earphone quality काफी अच्छी है build quality यह देखें बोल्ट लिखा हुआ है इसमें और यह है content का जो भी मिल जाता है आपको यह देख सकते हैं आप अब बात करते हैं इस earphone की तो इस side आप देखेंगे left side में आपको plus minus means volume down और up करने का और next और previous song का मिल जाता है इसमें यह देखिए यह है power on off का button और यह plus minus का मतलब previous and next का song का और volume down up का इसको हम दबा कर रखेंगे और यह on हो जाएगा जब भी आप इसे on करेंगे तो आपको led light notification दिखेंगी जो के blue and red में यह है USB port sorry charging port जिससे आप अपने यह phone को charge करेंगे यह microphone जो की आपको मिल जाता है normal calls के लिए कि और चलिए इसको देख लेते हैं connect करके तो refresh करते हैं और जैसे visible हो गये bold curve name visible हुआ Bluetooth सेटिंग में इसको हमने टच किया और यह pair का pop-up आया पेर के option में गये और यह connect हो चुका है तो यहां पर आपको battery भी शो करेगा 100% अभी दिखा रहा है active दिखा रहा है आपको status bar में भी battery शो करेगा यह देखिए तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ इसका मैंने तीन दिन अभी यूज किया तो मैं बताओं आपको यह लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए quality तो काफी अच्छी है आपको earphones भी magnetic मिल जाते हैं और जहां तक earphone की build quality की बात है तो आपको यह flexible पूरी जो भी wire लगी हुई है वो flexible मिल जाती है जो कि neckband है flexible है तो ऐसी कोई दिक्त नहीं है यह देखिए काफी flexible मिल जाता है आप इसको adjust कर सकते हैं अपने according, neck के according, ear के according यह देखिए आप यहां से इसको adjust कर सकते हैं, ear के according अपने comfortability के according बट मैं जहीं कहूंगा कि आप इस earphone को ना लें क्यूंकि इसमें सबसे बड़ा reason है Bluetooth connectivity का और music quality जब भी आप इसको ज्यादा time तक सुनेंगे इस से songs तो आपको यह इसकी आवाज चुभेगी ear में, कोई भी bass अच्छा नहीं है इसका, और जहां तक connectivity इसुका है तो बहुत बड़ा इसु है, जो कि आप जेब में भी अगर phone को डाल कर अगर इसको चलते हैं, सुनते हैं, आ आपको यह stable connectivity नहीं दे पाता है, और वो भी, आपको मैं दिखा दूँ, flip card में 4 star, 5 star इसको क्यों मिला हुआ है, क्योंकि इसमें देखिए, यह warranty card मिलता है, जिसमें दिया हुआ है, go to order section, give us a positive review, that's why, इसलिए इसको 4.3 star मिले हुए है, so thank you, thank you very much guys, hope so your video पसंद आया होगा, त thank you, thank you very much